Hello, welcome to my channel Big Guide. मेरे चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत वेलकम है। हम लोगों की science ki series चल रही है, CTET पेपर 2 के लिए है। आपको मैं ऑलरेडी 11 चैप्टर्स करा चुकी हूँ। आज हम लोग चैप्टर 12 करने वाले हैं जिसका नाम है ELECTRICITY AND CIRCUITS। और ये जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें से आपके एग्ज़ाम्स में कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो उससे पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And please press the bell icon ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। तो चलिए कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। देखिए कंटेंट है आपके सामने। हम लोग जो हैं ऑलरेडी चैप्टर 11 तक कर चुके हैं, शेडोज़ एंड रिफ्लेक्शन। ठीक है, अब जो है हम आज चैप्टर 12 करने वाले हैं, ELECTRICITY AND CIRCUITS। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो सारे पॉइंट्स और कंसेप्ट्स को अच्छे से समझने के लिए लास्ट तक मेरी वीडियोस में बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। देखिए, electricity is the flow of electric charge. It provide energy और power is that is used to run electric and electronic appliance. Electricity क्या है? एक इलेक्ट्रिक चार्ज है। ठीक है, इलेक्ट्रिक चार्ज है जो कि आपका जो है, जो कंडक्टर है उसमें फ़्लो करता है, वायर में फ़्लो करता है, जिससे क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है और उस इलेक्ट्रिसिटी को, उस एनर्जी को हम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस जो हम अपने घरों में और अपने वर्किंग प्लेस पे हर जगह जो है हम यूज़ करते हैं। ठीक है, तो देखिए कौन-कौन से हैं। Electricity is used for running electric appliance like fan, tube light, water pump etcetera. ठीक है, टीवी, कंप्यूटर, वॉशिंग मशीन। देखिए हमारे जो डेली लाइफ का कितना इम्पोर्टेंट पार्ट है। विदाउट इलेक्ट्रिसिटी जो है हम अपनी लाइफ को इमेजिन नहीं कर सकते, क्योंकि हमारा जो सारा वर्क है वो इस पे डिपेंड करता है। हम लोगों के जितने भी अप्लायंसेस हैं जो अपने घरों में अपने डेली के वर्क के लिए यूज़ करते हैं वो सारा जो है इस पे ही चलता है। तो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है हमारे डेली यूज़ के लिए। ठीक है, देखिए बल्ब ग्लो कर रहा है, फ़ैन हम चला रहे हैं, वॉशिंग मशीन, टीवी, ये सारे जो अप्लायंसेस हैं ये सारे विदाउट इलेक्ट्रिसिटी चल नहीं सकते। ठीक है, अब इलेक्ट्रिसिटी के सोर्स क्या हैं, आपको पता होगा इलेक्ट्रिसिटी के सोर्स। देखिए यहाँ आप देखेंगे ये आपका जो है यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का एक ये जो है आपका प्लेस है। यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, यहाँ वाटर का यूज़ करके पावर जनरेट होता है, ठीक है। और यहाँ आप देखेंगे ये विंड मिल है, यहाँ पे एयर का यूज़ करके, विंड का यूज़ करके इसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट किया जाता है और फिर उससे हम जो है प्रोड्यूस होने वाली इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ करते हैं। और एक ऐसे एग्जांपल आपका बैटरी भी है, बैटरी को भी हम जो है बहुत सारे इक्विपमेंट्स में यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल टॉर्च, वॉचेस वगैरह आप देखेंगे कि ये सारे जो हैं उससे ही इस जो बैटरी है इससे ही क्या करते हैं, वर्क करते हैं। तो ये सारे हमारे सोर्सेज हो गए इलेक्ट्रिसिटी के, ठीक है। अब देखिए इलेक्ट्रिक सेल्स क्या होते हैं। An electric cells is a device which produce electricity capable to run smaller appliance like torch, clock, camera, radio. आपने देखा होगा, सेल्स देखे होंगे जो इलेक्ट्रिक सेल्स होते हैं, ये चार्ज सेल होते हैं। जब हम इसे छोटे छोटे अप्लायंसेज में यूज़ करते हैं तो ये वर्क करते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है और जो टॉर्च है, जो हमारा क्लॉक है, कैमरा है, ये सब जो है छोटे छोटे इक्विपमेंट्स जो हैं इस इलेक्ट्रिक सेल से हम लोग चलाते हैं, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है, सेल में इसके टू एंड्स होते हैं, टू टर्मिनल्स होते हैं, एक आपका पॉजिटिव होगा, दूसरा नेगेटिव होगा, ठीक है। Positive side of electric cell has a metal cap. जो पॉजिटिव साइड है आप वहाँ देखेंगे एक मेटल की कैप लगी होगी, और negative side has a flat metal disc. मैं अभी आपको डायग्राम में दिखाऊंगी ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। जो पॉजिटिव साइड है वहाँ पे कैप है और जो नेगेटिव साइड है वहाँ पे फ्लैट प्लेट लगी होती है। इसके अंदर जो है केमिकल स्टोर होता है इस सेल के अंदर, जो क्या करता है आपका इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है थ्रू इंटरनल रिएक्शन। कि once chemicals are used up the cell lose it capability to produce electricity. आपने देखा है कुछ टाइम बाद जो है जो सेल जो है वो क्या हो जाते हैं, वर्क करना बंद कर देते हैं। तो क्या होता है सेल के अंदर जो मैकेनिकल, जो केमिकल जो यूज़ होता है, जो उसमें प्रेजेंट होता है, स्टोर होता है, कुछ टाइम बाद जो है वो केमिकल ख़त्म हो जाता है, जिससे बैटरी जो है वो क्या हो जाती है, एम्प्टी हो जाती है और फिर वो इलेक्ट्रिक प्रोड्यूस नहीं कर पाती है, ठीक है। तो आइए मैं आपको इसका स्ट्रक्चर दिखाती हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए कि कैसा होता है। ये देखो, ये हमारे पास एक बैटरी है, ठीक है, सेल है।
ये एंड ये एंड पॉजिटिव है, ये एंड नेगेटिव है। यहाँ पे देख रहे हैं आप कैप लगी हुई है, मेटल की कैप होती है, ठीक है। और यहाँ जो है नीचे जो है यहाँ पे एक डिस्क प्लेट टाइप की लगी होगी नीचे की साइड, ठीक है। तो ये नेगेटिव साइड है और ये पॉजिटिव साइड है। और आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस होती है, इस पॉजिटिव मीडियम से इलेक्ट्रिक करंट पास होके पूरा सर्किट, यहाँ पे कोई इक्विपमेंट मान लो आपका जो मान लो टॉर्च टॉर्च कनेक्टेड है, तो ये जो बिजली यहाँ पे पास होगी इससे क्या होगा, ग्लो करने लगेगा हमारा जो टॉर्च है, और फिर यहाँ से जो है इलेक्ट्रिक का जो करंट है वो धीरे धीरे कम होता होता यहाँ वापस चला जाएगा। इससे एक पूरा सर्किट बन जाता है। इसे हम आगे पढ़ते हैं, चलिए let's see. Electric bulb. An electric bulb is a device which produce light. आप सबको पता है कि हम अपने घरों में जो बल्ब यूज़ करते हैं वो क्या है, वो इलेक्ट्रिक बल्ब है। आपको मैंने इससे पिछले चैप्टर में लाइट के बारे में पढ़ाया था, जिसमें मैंने बताया था कि हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए कब कैपेबल होते हैं, जब लाइट होती है। Without light we can not see anything, ठीक है। अगर नेचुरल लाइट है किसी ऑब्जेक्ट की then we can see it clearly, but if the non luminous object, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है उसकी खुद की लाइट नहीं है, तो हमें अदर सोर्स की ज़रूरत पड़ती है। वो अदर सोर्स हमारा एक बल्ब भी होता है, जो बल्ब जलाते हैं तो वो लाइट ऑब्जेक्ट पे पड़ती है और फिर ऑब्जेक्ट जो है हम देख पाते हैं, ठीक है। तो, तो इसमें हम बल्ब का स्ट्रक्चर ही पढ़ने वाले हैं। एक्चुअली हम बल्ब का स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो देखिए बल्ब क्या है, एक डिवाइस है जो क्या करता है, प्रोड्यूस करता है light when electricity is pass through its terminal. जब हम इसके टर्मिनल से इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं तो बल्ब ग्लो करता है और लाइट प्रोड्यूस होती है, ठीक है। Bulb had has two thick contact wire, इसकी दो कॉन्टैक्ट वायर्स होती हैं in the centre with a thin wire attach between them. दो वायर होगी, उस वायर के बीच में एक पतली सी तार कनेक्ट होती है, उस तार को हम फिलामेंट बोलते हैं, ठीक है। अभी आपको इसका डायग्राम दिखाऊंगी मैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। Once one of the thick wire is connected to the metal case at the base of the bulb. एक जो वायर है इसमें से ये जो एक वायर है वो आपकी कनेक्ट होगी जो मेटल की कैप है ना, वहाँ से केस है, मेटल का केस बना होता है, उस पर कनेक्टेड होगा, और जो दूसरा है वो कनेक्ट होगा मेटल के टिप से at the centre of the base, ठीक है। These two form the terminal, ये दोनों टर्मिनल का काम करते हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल का काम करेगा और एक नेगेटिव टर्मिनल का काम करेगा, ठीक है। व्हेन इलेक्ट्रिसिटी इज पास, और जब हम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो पॉजिटिव टर्मिनल से स्टार्ट होगा, बल्ब तक जाएगा यानी कि फिलामेंट पे जाएगा, जिससे कि बल्ब ग्लो करेगा और वापस क्या होगा, बैक नेगेटिव की तरफ हो जाएगा। बल्ब जो है, फिलामेंट जो है वो हीट हो जाता है इलेक्ट्रिसिटी से, और जिससे क्या होता है, बल्ब आपका ग्लो करने लगता है। चलिए आपको यहाँ डायग्राम में दिखा देती हैं, ठीक है। ये देखिए बल्ब का डायग्राम है यहाँ आपके पास, जो मैंने अभी बताया था। ये जो वायर आप देख रहे हैं, ये दो वायर जो है इसके बीच में ये जो पतली सी वायर है, ये ये क्या है आपका, ये आपका फिलामेंट है, ठीक है, ये फिलामेंट है। और ये जो दो वायर देख रहे हैं, ये दो वायर क्या है आपके टर्मिनल्स हैं, दो टर्मिनल्स हैं आपके, ठीक है। एक जो है वो आपके एकदम टिप से कनेक्टेड होगा, ये आपका केस है, मेटल केस है ये आपका, ठीक है, ये आपका मेटल केस है। और एक जो है, एक साइड जो होगी इसके सेंटर से होगी, मेटल टिप से यहाँ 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 से निकलेगी और एक इधर से निकलेगी। तो एक पॉजिटिव का काम करेगा और एक आपका नेगेटिव का काम करेगा, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ से प्लस होके लाइट अंदर की तरफ जा रही है, करंट जा रहा है, सॉरी, यहाँ से लाइट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है और यहाँ ये फिलामेंट में यहाँ ऊपर पहुँच गया, ठीक है। एक बार मैं आपको क्लियरली दिखा देती हूँ। ये पॉजिटिव टर्मिनल है, यहाँ से जो है करंट पास हुआ और ये इस वायर से होता हुआ इस फिलामेंट तक पहुँचा। फिलामेंट गर्म हो गया, गर्म होने से क्या हुआ, ये जो बल्ब है ये जो है आपका ग्लो करने लगा और ये वापस जो है इस वायर से, इस टिप से होता हुआ क्या हो गया, नेगेटिव की तरफ आ गया, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी कम हो गई, ठीक है। तो इस बाहर वाले पोर्शन को ग्लास बल्ब बोला जाता है, ठीक है। और इसके अंदर जो है एक गैस भरी होती है जिसको नियॉन गैस कहते हैं। यही गैस गर्म होके क्या होती है, ग्लो करने लगती है। बीच में फिलामेंट हो गया, दो आपके कनेक्टिंग वायर्स हो गए, एक इन होता है और एक आउट, यानी कि एक पॉजिटिव टर्मिनल होगा और एक नेगेटिव टर्मिनल होगा, ठीक है। और ये आपका जो देख रहे हैं ये मेटल केस है, ठीक है। इस मेटल केस से एक वायर बाहर जा रही है और एक वायर अंदर की तरफ आ रही है, ठीक है। और एक इंसुलेटर होता है, इंसुलेटर कंडक्टर के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, आपको पता चल जाएगा क्या है। यहाँ बेसिकली इंसुलेटर होता है, ठीक है। और इनमें इलेक्ट्रिक कांटेक्ट हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, फिलामेंट गर्म हो गर्म हो रहा है, आपका जो गैस है, नियॉन गैस जो है, जो इनर्ट गैस है, वो क्या कर रही है, गर्म होकर ग्लो हो रही है, जिससे आपका बल्ब ग्लो होता हुआ दिखाई दे रहा है। और एक पॉइंट यहाँ मैं आपको बता दूं, a bulb is said to be fused. Bulb को हम फ्यूज़ कहते हैं। बहुत बार देखा हमने कि बल्ब नहीं जल रहा, ये बल्ब फ्यूज़ हो गया। ये फ्यूज़ क्या है, आप देखेंगे कि जो फिलामेंट है वो क्या हो गया है, ब्रेक हो गया है बीच से। तो यहाँ से जो चार्ज इलेक्ट्रिक का यहाँ जा रहा है, बीच में तो फिलामेंट ब्रेक हो गया, तो ये चार्ज पूरा सर्किट नहीं बना पाया ना। इससे क्या हुआ कि फिलामेंट जब ब्रेक हो गया है तो चार्ज जो है सर्किट का वो कंप्लीट नहीं हो पाया, और इससे क्या हुआ, बल्ब ने जलना बंद कर दिया, जिसके लिए हम कहते हैं कि बल्ब जो है फ्यूज़ हो गया, ठीक है।
अब देखिए इलेक्ट्रिक सेल से हम बल्ब को कनेक्ट करके उसका वर्किंग कैसे देख सकते हैं। देखिए, an electric cell produce electricity capable enough to make a bulb glow. एक जो आपका इलेक्ट्रिक सेल होता है उसके अंदर इतनी कैपेसिटी होती है कि वो एक बल्ब को ग्लो कर पाए, ठीक है। तो क्या होता है, हम एक बल्ब को क्या होगा, देखिए बल्ब को ग्लो करने के लिए सेल का यूज़ करके हम क्या करेंगे, to make a bulb glow using a cell, a wire needed to be connected from one terminal of the cell to the terminal of the bulb. Similarly, the other terminal of the cell must be connected to the second terminal of the bulb. कहने का मतलब ये है कि हमें वायर का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, और जो बल्ब है उस बल्ब का जो एक टर्मिनल है वो सेल के एक टर्मिनल से और जो बल्ब का दूसरा टर्मिनल है वो, वो सेल के दूसरे टर्मिनल से अटैच होना चाहिए, तभी बल्ब ग्लो कर पाएगा, क्योंकि पूरा सर्किट कंप्लीट होगा। अभी डायग्राम में आपको मैं दिखाती हूँ कि कैसे करेगा ये work. The bulb will not glow in case the above is not follow. अगर ये सर्किट कंप्लीट नहीं हुआ, यानी कि जो ये जो प्रोसेस बताया गया है ये कंप्लीट नहीं हुआ, तो आपका बल्ब जो है वो ग्लो नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दिखा रहा है आपको कि ये बैटरी है, सेल है और ये हमने वायर का यूज़ किया है। इसका एक टर्मिनल पॉजिटिव साइड से कनेक्ट है, इसका दूसरा टर्मिनल नेगेटिव साइड से कनेक्टेड है, ठीक है। यहाँ से करंट पास होगा और यहाँ से इस वायर से होता हुआ फिलामेंट में जाएगा, फिलामेंट को गर्म करके ग्लो करेगा, बल्ब ग्लो हो जाएगा और वापस यहाँ से ये वापस हो जाएगा, ठीक है। ये इन दोनों ही केस में आप देखेंगे कि कनेक्शन कंप्लीट है, जिससे कि बल्ब ग्लो कर रहा है। बट यहाँ आप देखेंगे कि ये वायर कनेक्टेड है बट ये नहीं है, इस केस में भी आपका बल्ब ग्लो नहीं करेगा, ठीक है। दोनों एंड को, बल्ब के दोनों एंड को एक ही साइड से कनेक्ट कर दिया तो भी आपका बल्ब ग्लो नहीं करेगा, ठीक है। तो हमारा सर्किट जो है प्रॉपर कंप्लीट होना चाहिए बल्ब को ग्लो करने के लिए, ठीक है। सर्किट के बारे में तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि एक आपका अप्लायंस होना चाहिए और जो आपका इलेक्ट्रिक मीडियम है जहाँ से इलेक्ट्रिक पास हो रही है उसका पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल जो है उस अप्लायंस से कनेक्टेड होना चाहिए। तो यही है यहाँ पे पढ़ने वाले हम। देखिए, an electric circuit is a complete path, एक पूरा कंप्लीट पाथ होता है for electricity current to pass between two terminals of electric cell. जब तक दोनों टर्मिनल कंप्लीट नहीं होंगे करंट को पास करने के लिए, ये पाथ पूरा नहीं होगा, तो तब तब तक जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं हो पाएगी और आपका जो इक्विपमेंट है वो वर्क नहीं कर पाएगा। Bulb glow when current flow through its terminal. Conventionally current flow from positive terminal to the negative terminal of the battery. क्या होता है, हमारा जो प्रोसेस है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का वो एक्चुअली में होता कैसे है कि पॉजिटिव टर्मिनल से इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक चार्ज पास होते हैं और वो सर्किट में पूरा घूम के नेगेटिव की तरफ आ जाते हैं। ठीक है, अगर बीच में ये पाथ ब्रोकन है तो आपका जो बल्ब है या कोई अदर अप्लायंस है वो वर्क नहीं करेगा। जैसे कि इस डायग्राम में मैंने आपको फिर से एक बार दिखा देती हूँ कि एक वायर पॉजिटिव एक बल्ब का और सेल का एक एंड एक टर्मिनल से और दूसरा एंड दूसरे टर्मिनल से अटैच होना चाहिए ताकि एक पूरा सर्किट बन पाए और इलेक्ट्रॉन यहाँ से पास होके पूरा घूमता हुआ यहाँ पे वापस आ पाए। ठीक है, तो किसी भी इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट में को वर्क करने के लिए ये सर्किट कंप्लीट होना चाहिए। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारी है स्विच, जिससे हम अपने अप्लायंसेस को ऑन या ऑफ करते हैं, तो इसका वर्किंग कैसे होता है वो देख लेते हैं। Electric switch is an electrical device, ये भी एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है which can make or break an electric circuit. जो सर्किट को मेक भी करता है यानी कि कंप्लीट भी करता है और सर्किट को क्या करता है, ब्रेक भी करता है। ठीक है, तो कैसे करता है ये देखते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो आपका पिन है ये एक्चुअली में एक स्विच है। देखिए, a switch is set to be on position when it make complete circuit and allow the circuit to pass through. जब स्विच जो है पूरा सर्किट कंप्लीट कर देता है तो इसका मतलब है कि जो है करंट जो आपका स्विच है जो वो ऑन कंडीशन में है, आपका जो अप्लायंस है वो काम करेगा। उसी तरीके से अगर ऑफ है यानी कि ब्रेक कर रखा है, सर्किट को पूरा नहीं बनने दे रहा है, तो इसका मतलब है कि वो ऑफ है। आइए दिखाते हैं आपको कैसे। यहाँ देखिए ये बैटरी है, यहाँ यहाँ पे आपकी एक बैटरी है, ठीक है, और इसके पॉजिटिव टर्मिनल से एक वायर जा रही है और नेगेटिव टर्मिनल से दूसरी वायर जा रही है। यहाँ पे बल्ब अटैच है एक टर्मिनल से और दूसरा जो टर्मिनल है बल्ब का वो इधर इस स्विच की तरफ आ रहा है। अब देखिए इस कंडीशन में क्या है कि ये जो पिन है, ये जो स्विच है, ये ओपन है, यहाँ से जगह खाली है, तो क्या हुआ, यहाँ से जो है इलेक्ट्रिसिटी ब्रेक हो गई। इसका मीन्स क्या है, ये ऑफ है, बल्ब जो है जलेगा ही नहीं। बट यहीं आप इसमें देखेंगे कि यहाँ से इससे कनेक्ट है ये और यहाँ से ये पूरा कनेक्ट होके पूरा कंप्लीट सर्किट कर रहा है। That mean कि अभी जो है ये ऑन पोजीशन में है। ठीक है, ये ऐसी कंडीशन में स्विच ऑन है, स्विच ऑन होने से सर्किट पूरा हो गया और इससे जो है करंट करंट पास होके बल्ब को ग्लो करेगा। तो यही आपका फंडा था स्विच का जो हम यूज़ करते हैं। हम जो अपने घरों में स्विच ऑन ऑफ करते हैं वो इसी वर्किंग पे है। हम स्विच ऑन करते हैं तो पूरा सर्किट जो है बंद हो जाता है, तो करंट पास होना शुरू हो जाता है। स्विच ऑफ करते हैं तो जो कनेक्शन बीच में से सर्किट का है वो टूट जाता है। ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रह गया है, ये आप देख लीजिए, conductor and insulators. Material which allow electricity current to pass through them are called conductor. जो भी मटेरियल है जो अपने अंदर से करंट को पास होने देता है उसे हम कहते हैं कंडक्टर। जैसे एग्जाम्पल हो गया आयरन नेल, की हो गई, सेफ्टी पिन हो गया, वाटर हो गया, ह्यूमन बॉडी है, ये सारे क्या हैं, बिजली के कंडक्टर हैं, अपने अंदर से बिजली को पास आउट होने देंगे। ठीक है, material which do not allow electricity current to pass through them are called insulator. और जो पास नहीं होने देते उसे हम इंसुलेटर कहते हैं। जैसे कि एग्जांपल है rubber, plastic, glass, air, clothes. आपने वहाँ पे देखा है अभी जो बल्ब के नीचे जो एक इंसुलेटर था, वो इंसुलेटर क्या है कि उस जगह पर ना, उस जगह से आप टच करेंगे तो आपको ना करंट नहीं लगेगा, क्योंकि उस जगह पर ना करंट जा ही नहीं सकता, वो करंट को रोक देता है, अपने अंदर पास नहीं होने देता। तो वो इंसुलेटर था उस बल्ब के अंदर। ठीक है, कंडक्टर जो है मेनली मेटालिक होते हैं, वाइल जो इंसुलेटर है वो नॉन मेटालिक। जितने भी मेटल्स हैं वो ज़्यादातर कंडक्टर होते हैं और नॉन मेटल जो है वो आपके इंसुलेटर होते हैं। तो electric devices are made up of conductor. Electric जो डिवाइसेस होते हैं इसीलिए कंडक्टर के बने होते हैं। और to avoid passing of them current to the human body during their handling, these devices have a covering of insulator. और इसको हम हम देखा होगा घरों में कई बार जो दिक्कत हो जाती है इलेक्ट्रिसिटी की, तो हम लोग खुद से उसको सही करने लग जाते हैं, या मैकेनिक आता है, बिजली इलेक्ट्रिशियन आता है, तो वो उसको कितने ईजिली से क्या कर, करता है, ऑपरेट कर पाता है, उसे ठीक कर पाता है, उसे करंट नहीं लगता। क्यों? कि जो मेटालिक कंडक्टर जो होते हैं ना, उसके ऊपर ना हम इंसुलेटर को चढ़ा देते हैं, जिसकी वजह से क्या है, डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होता है बॉडी से इलेक्ट्रिक वायर्स का और हमें करंट नहीं लगता। और हम लोग वुड वगैरह का भी, प्लास्टिक वगैरह का भी यूज़ कर लेते हैं जब हम कभी भी इस इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर वर्क कर रहे होते हैं। तो यही कंडक्टर और इंसुलेटर का फंडा था। ठीक है, तो होप कि आपको क्लियर हो गया होगा सारा। ठीक है, तो यहाँ पे आप एक बार देख लीजिए कि यहाँ जो हमने ये सर्किट बनाया है, इस सर्किट, इलेक्ट्रिक सर्किट का, यहाँ हमने एक नेल लगाई हुई है, आयरन नेल, तो ये एक मेटल है, तो ये जो है पूरा सर्किट पूरा कर रहा है, तो यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाएगी। बट इसमें क्या है, यहाँ पे एक वुड वुड का यूज़ किया गया, यानी कि पेंसिल का यूज़ किया गया है, तो ये जो है बल्ब को ग्लो नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि सर्किट में जो है बीच में इंसुलेटर आ गया जो इलेक्ट्रिसिटी को रोक रहा है और सर्किट कंप्लीट नहीं होने दे रहा है, जिसकी वजह से जो है आपके अप्लायंस जो हैं वो वर्क नहीं करेंगे, ग्लो नहीं करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. Hope आपको ये टॉपिक, ये चैप्टर समझ में आया होगा। ये आपके exam exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब मैं आपके लिए धीरे धीरे क्वेश्चंस भी लेके आऊँगी इनके बेस पे। ठीक है, तब तक कीप स्माइलिंग, कीप स्टडिंग। ठीक है, thank you so much.